नमस्कार मित्रो, स्वागच्छे तमारू अमारी यूट्यूब चैनल धमिकेनिकल याजुके अटरस्मा तो मित्रो घणा समय थी यूट्यूब ना कमेंट सेक्षन मां अमने रिक्वेस्ट आवती हती के जैमां आपडे अनर्जी के एक खुबच महत्व पूना नो ुश्कसान करिये पर मित्रो मारी ये वी रिक्वेस्ट छे के आ वीडियो जे च्छे ते तमे शंपून रिते जोजो कानके आमा गणाबधायवा टोपिक छे केज़े most IMP कहीं सकते हैं तेमा थी तमारे घनु बदू तम्हें note-down करी सक्षो तमारी notebook माँ तो खास आव वीडियो संपुर्ण रिते जो औने ध्यान पुर्वक जो तो आओ आज नो वीडियो लेक्चर स्टार्ट करिए आज ना वीडियो लेक्चर माँ फर्स्ट आपड़े solar energy वी से डिसकसन करी सु तो आओ तमने थोड़ो घणो solar energy वी से introduction आपी दो The sun is star in space which will provide energy for another 4 billion year तो मित्रो solar energy उपर आपड़े सुका में वधार ने वधार भार मुको जे आपने 4 billion year सुधी जे छे ते फ्री माँ energy आप तो रह से तो मित्रो आजे sun छे ते नो जे main source of energy छे ते nuclear fusion प्रोसेस छे जनरली तमने बदाने खबर नो होई तो तमने जना विदो के solar energy जे छे ते nuclear fusion प्रोसेस द्वारा जनर्वेट थाई छे अने nuclear fusion प्रोसेस ते high temperature अने high pressure उपर जे छे ते helium बनावे छे कोना द्वारा तो के hydrogen ना अनुँआ जियारे बेगा थाई ने helium बनावे छे nuclear fusion प्रोसेस द्वारा त्यारे तमने enormous amount मा एनर्जी जुआ मड़े छे अने आ एनर्जी ने solar energy तरीके उडखाई छे तो मित्रो solar energy प्रुथवी उपर जन जीवन टकावा मते सुका में उप्योगी छे ते पन एक वर समझी ले उपड़े तो अहीं आतमने में त् प्रुपिकल रिजियन्स मा एनले के नोर्थ पोल अने साउथ पोल अने एक्वेटर लाइन हवे मीतरो तमने खबर छे के एक्वेटर लाइन छे तेमा डाइरेक्ली जे छे ते सूर्य प्रकास पड़तो होई छे तिया टेम्प्रेचर हाई होई छे जेवा के तमने रीजियन लो वोई छे फरंतु तो तेने कमपेर कर सो नोर्थ पोल अने साउथ पोल नी जे एर पौलीट्य फेसे हाई ओवाना कहरे कने जे डैंसिटी से हाई होँना कांडे bigger प्रेशर प्रेशर तु लो तरफ जेए चे ते मूँ करवानी कोसिस कर से तेना काणे तमने नौर्थ पॉल थी इक्वेटर तरफ औने साउथ पॉल थी इक्वेटर तरफ जेए ते ग्लोबल एर सलक्यूलेशन जुआंबढ़ से तो आमा सोलार एनर्जी नो खुब ज बॉल्ड कोना भाग बजवे छे तरा अब ड़े सेकंड पॉइट रीड करिये हाइट्रोलोजीकल साइकल है ड़े छोन तो के परुथवी पर्णी जे पाणी नी जरुरी आच छे पाणी जरुर्या तीन सेंस किये जे समुध्र नू पानी छे ते बासपी भोवन थैने वादल मोजा अने सुनामियो तेनु पन जवाबदार परीबढ़ छे सूलार एनरजी तो मितर आवा घणाबदा पिरामिटर छे के आपड़े सूलार एनरजी उपर डिपेंडेंट छे आपड़ू जन जीवन टकाव माटे तो अवे आपड़े थोड़ी केरेक्टरिस्टिक ओफ सन व आवे छे तेनी एवरेज डेंसिटी जो आपड़े केल्क्यूलेट करिये तो ते 1.41 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब जेट ली छे अने तेनु एवरेज सरफेस टेंपरेचर जो आपड़े लिए तो ते 5762 केल्वीन जेट लू तमने जुआ बड़े छे अवे मितरो रीजियन यारबाद ग्रेनियूल यारबाद संस्पोर्ट अने आवा केटला घणाबदा रीजियन जे छे ते संन में दर्सा वेला छे अब मितरो अहिया जो आपड़ेज स्ट्रक्चर स्टडी करवानी ट्राई करसू तो आ वीडियो लेक्चर घणाबद लामबू थे जास अब नेक्स्ट आपड़ेज बात करी सु इंडियन सोलार एनरजी सेनरियो अब मितरो आपड़े इंडिया नी बात करवाना ची के सोलार एनरजी सेनरियो मां इंडिया नी सु प्रोग्रेस छे रिनियोबल एनरजी इनर टीपी एस 206.5 million ton of oil equivalent it means mtoe 23.4 percentage of tpes यामाजे इंट तो तमने कई दो के tpes एतले तेनु फूलफोर्म धासे total primary energy sources हवे total primary energy sources छे तेमा coal नो पन समावेस थाई छे oil नो पन समावेस थाई छे hydrological power plants nuclear power plants बदानो समावेस थाई छे तेमा थी renewable energy source नो जे भाग छे ते छे 206.5 million ton of oil equivalent अने ते तमे total tpes ना calculation करवाजा उटका वारी प् 4.4 percentage अने IEA जे estimation आपे लूँ छे ते छे अराउंड 10% जेटलू IEA एला के International Energy Agency द्वारा जे या estimation आपाई लू छे त्यारवाद आपड़े next point बात करिये renewable electricity आवया मित्रो आवात ती renewable energy नी तेमा पर्टिकुलर्ली आपड़े बात करिये renewable electricity नी तो ते केटली जन्रेट से टेरा वोट अवर ते जे छे ते 17.2 percentage of electricity जन्रेट जन्रेट था रही छे तेना 17.2 percentage जेटली electricity आपड़े renewable energy sources माती collect करिये छी है अने IEA द्वारा जे टोटल काड़े मावेल हो तो ते हातो 24.6 percentage जेटलो तो आपड़े solar energy नी बात करिये तो solar energy मा तमें जो ही सकोच हो के 3.1 million ton of oil equivalent एडले मात्रने मात्र 0.4 percentage जेटली जे आपड़े energy solar energy माथी extract करिये छे तो मित्रों आई खास विचारवा जेवी बावत छे कि आपड़ी पासे घणी बदी solar energy अवेलेबल हो आपड़े मात्रने मात्र 0.4 percentage जेटली तेनी energy जे छे ते total primary energy source ना comparison माँ यूटिलाइस करी सक किया छिए अने जो तमने generation बता हूँ तो ते छे 26 TWh ते मात्रने मात्र 1.7 percentage जे छे ते electricity generation आछे एलेके मात्र अपड़े 1.7 percentage जेटली electricity generation solar माथी करिये छिए मित्रों आजे डेटा लेवा मावेलो तो ते international energy agency द्वारा लेवा मावेलो तो अने ते calculate करेलो हो तो 1st April 2017 टू 31st March 2018 आजे डेटा जे छे ते 2018 नो डेटा पन तमया कई सको मित्रों इंडियन गवर्मेंट द्वारा केटलों प्रोपोजल्स छे ते पन मुकों आवेलो छे तो ते एक पचे एक जोई लेए बाई 2022 दा कंट्री ऐम्स तो है 175 गीगावट अफ इंस्टोलेशन ओफ रिन्यूबल इलेक्रिसिटी केपसिटी तो मित्रों इंडियन गवर्मेंट द्वारा बेजर बावीस सुधी मा यह एक एम राखलों चे के 175 गीगावट जे लिए आपड़े इंस्टोल करसू केपसिट के जे रिन्यूबल इनर्जी नूँ रिन्यूबल इलेक्रिसिटी मा कन्वर्जन करी सके त्यार बाद आपड़े नेक्स्ट पोइंट रीड करिए इंदी 2018 जजी ओ आई एलेके गवर्मेंट ओफ इंडिया अनाउंस देन इंक्रीजड एमबीशन ओफ 227 गीगावट त्येना करता है वदार एटलेके 227 गीगावट जिटली केपेसिटी इंक्रीस करवानू बाई 2022 एंड 275 गीगावट जिटली केपेसिटी इंक्रीस करवानू बाई 2027 जिटलू तो मित्रों आजे एमबीशन छे त्ये खुब सारा देखाई छे ओन पेपर परन तु सिटेंबर 2019 ना रोज माननीय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ए अनाउंस्मेंट करे लिये थी कि आपड़े एक नवा टार्गेट सेट करिये छे 450 गीगावट ओफ रिन्योबल इलेक्रिसिटी केपेसिटी विधाउट स्पेसिफाइंग डेट लेके त्यारे जे समीट मां कोई पन प्रकारनी डेट औने येर जे छे त्ये मैंसन नो तो करवा मावेलू तो मितरो इन्योबल इलेक्ट्रिसिटी केपेसिटी इंक्रीस करवा उपर गवर्मेंट ओफ इंडिया ए घणावदा एंबिशन्स लिधाला छे परन्तु ग्राउंड रियालेटी उपर ते अने प्लस जे क्रुडोयल नी जे इंपोर्ट मां घटाला आउसे तो इकोनोमी मां पन ग्रोथ तमने जुवा मड़ से मितरो अब बद्याज डेटा जे छे ते गवर्मेंट नी साइट उपर ती लिधाला छे www.niti.gov.in अने www.bwe.india.gov.in तो मितरो आके टलीक वात थे इंड कंस्टन नी सुं डेफिनेशन छे तिया आपणे हमना फुडाक समय मां सीकी लेस्वय तो ओहिआ तमे फिगर मा जोई सबुचो के left-hand side मा तमे और्थ ने जोई सको चो हो और्थ ने राइड N साइड मान इस सबुचो अविमित्रो जे ओर्थनों जे डायामिटर छे तेछे 1.27 इन्टू 10 रेस्टू 7 मीटर अने सनों जे डायामिटर छे तेछे 1.39 इन्टू 10 रेस्टू 9 मीटर अविमिजरो तम्ही आ जोई सकोचो के बनने वचेनों जे सेंटर टू सेंटर डिस्टन्स छे तेने मीन डिस्टन्स तरीके पन अड़क फामावे छे तो ते छे 1.495 इंटू 10 रेस टू 11 मीटर प्लस और माइनस 1.7 परसंटेज जे लू जे वेरियेशन छे ते पन तेमा एड करवानों वे छे कारण के आपणने खबर छे के और्थ जे छे ते सन नी आसपास इलिप्टिकल सेइप मैं लगे इलिप्टिकल पाथ मा रोटेट थाई छे नौ के सर्क्यूलर पाथ अविमेजरो आपणे जोई लिए के सन द्वारा जे एंगल सबस्टेंड करवा मावे छे अर्थ ना एकवेटर उपेड लगाए जे सेंटर पॉइंट छे बरोबर तेना उपर जे एंगल सबस्टेंड करवा मावे छे सन द्वारा ते छे 0.52 डिगरी जे लो एंगल सबस्टेंड करए छे हाँ में तरो सोलार कॉंस्टंट नी जो वेल्यू तमने जनाविदो तो सोलार कॉंस्टंट नी वेल्यू छे ते छे 1367 वाट पर मिटर स्क्वेर एलले के जो अहिया तमें कल्कुलेशन करशो इंपर्सोलिवां मित्रों आजे सकुन सोलिवा सोल्च कुंस्टों नी समझे है बाद सोलार नी जे एनरजी छे ते अर्थनी सर्फेस उपर कई रीते पहुंचे छे तेना केटला भाग पड़े छे अनि तेमा ती आपड़ी माटे कईो भाग जे छे ते उपयोगी छे ते आपड़े जोवन गुड़े छे तो अहिया तम्हें जोई सको छो क्या फर्स्ट ओफ ओल इनकमिंग सोलार पावर इनकमिंग सोलार पावर इलेके सूरिय द्वारा तमने केटलो पावर अर्थनी सर्फेस उपर मोकल भाम आवे छे तो ते छे 174 पेटा वोट मीतरो खास याद रग जो पेटा वोट जे छे ते नानो यूनित नथी 10 रेस टू 15 10 नी 15 घात कर सो त्यारे तमने पेटा वोट मा जे छे ते आंसर मड़तो होई छे तो पेटा वोट एक नानो यूनित नथी तो 174 पेटा वोट जेटली एनर्जी जे छे ते सूलार द्वार अर्थनी सर्फेस उपर मोकल भाम आवे छे अवे मितरो ते माथी अर्थनी सर्फे जीटलो लोस थाई छे आ सोलार इनर्जी नो तो आ 50 परसंड जीटलो लोस घ्या थाई छे ङया एक वर संभक लए сосillar क्लिटार मां स这र्फेस और डैक तमने सम्झावत तो आढलो के सूलार नूज आ रे पोतानी दिसा एलेके पोतानी डिरेक्शन चेंज करिया वगर डायरेक्ली जो अर्थनी सर्फेस उपर आवे तो तेने बीम रेडियेशन के वाई अवे अपने जो एले जो एले ये सको छो के बीम रेडियेशन ना बे भाग पड़ेशन अने एब्जोब रेडियेशन तो अवे आपड़े जोई लिए स्केटर्ड रेडियेशन औने एब्जोब्ड रेडियेशन तो अवे यह तम्हें जोई सकोजो रिफ्लेक्टेड बाई एट्मोस्फियर यह लिए कि सोलार एनरजी जह छे तेने 10 पेटावट जेटली एनरजी एक्मोस्फियर द्वारा जे रिफ्लेक्टेड थी जहेए मैं हमित्र भाई जोई सकोजो के 33 पेटावोट जेतली एनरजी जे छे एटमोस्फियर द्वारा एब्जोब थाई छे एटमोस्फियर मनें खबर अच्छे के घणा बदा रीजियन स्वेज़े तेना द्वारा 33 पेटावोट जेतली एनरजी एब्जोब थाई छे तो ते अंते जाई चे किया radiated to space from atmosphere एड़ले के atmosphere मानी जे बदी ज एनरजी है चे एड़ले के ते 1, 1, 1 पेटा वोट जेकली energy directly atmosphere माथी पाची space मा radiated थैली तमने जुआ मड़े चे हवे में तरह फरी थी और्थ माथी पॉन directly 10 पेटा वोट जेकली energy तमने space माँ जती जुआ मड़े चे हवे आई या तमें चेर और्थ सर्फेस उपर आऊ से लेके ground उपर आऊ सो त्यारे तमने जोई सको चो के जे direct beam radiation पहुची आचे ते beam radiation माथी 12 पेटा वोट जेकली energy conduction औने rising ती ये रेके air circulation मा यूस थाई चे त्यार बाद 40 पेटा वोट जेकली energy जे चे ते water ने वेपर माँ convert करो माँ जे लेके जे समुदर माँ पाणी रहलू छे तेने वेपर माँ convert करो माँ जेकलाउड ना formation मा यूस थाई चे और्शन नी सर्फेस माँ जे energy reflect थाई चे ते चे 26 पेटा वोट जेकली energy फरीथी atmosphere माँ जे चे ते एंटर थाई चाई चे तो मित्र आ ग्राफ द्वारा तेमाँ जोईस तको जो कि आपनी पासे टोटल बे रेडियेशन चे ते माँ पन फ़र्स्ट जे चे ते चे बीम रेडियेशन औने second is diffused radiation परन्तु अहिया अवे बन्ने नो जो सरवाळों करवा माँ आवे एडले के beam radiation औने diffused radiation नो जो समेशन करवा माँ आवे तो आपनने global radiation मढ़े चे जन्रवली जे radiation छे तेने global radiation माँ measure करवा माँ आवे चे अने आपने आगड वात पन करसू के global radiation छे ते extraterrestrial radiation करता सुका माँ उप्योगी छे अवे अपने नेक्स्ट बात करीशू solar constant related for ethically definitions छे ते पन रीट करीशू ने solar constant छेशू तेना भी से बात करवाना छी है the amount of solar energy per unit time received on the unit surface area at the top of the atmosphere perpendicular to the radiation direction at the mean distance between the earth and sun is known as a solar constant तो मित्रों जो हूँ तमने आडेफिनेशन सरण भसा मा समझाओ तो आपड़े एक previous slide छे ते लई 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 है हव मित्रों solar radiation दरों के आ डिरेक्शन मा आवे छे और डाइरेक्ली जे छे ते और्थनी surface उपर इंपार्ट थाई छे हव मित्रों per unit time मा आज जे solar radiation छे ते केटली amount मा एंटर थाई छे atmosphere मा perpendicular to the atmosphere एटले के atmosphere नी आहिया जो तम्हें line लियो तो तेने perpendicular केटलू solar radiation per unit area per unit time enter थाई छे तेने solar constant केवा मावे छे अने तेनी value केटली छे 1367 watt per meter च्यारे sun अने earth वच्चे mean distance 1.495 x 10-11 meter होई छे त्यारे आपनने अटली energy impart थादी जुआ मड़े छे तो मित्रों आसा राखू जोके solar constant भी शे हवे तमने संपूना मा ही दी मड़ी गिया छे त्यार बाद आपड़े next point रीड करिये extraterrestrial radiation is the radiation received in the absence of atmosphere हवे जियारे आपड़े बात करी सुके atmosphere नी absence छे लेके atmosphere ने आपड़े जियारे neglect करी सुआ थो atmosphere नी बारे लेके अर्थना atmosphere नी बारे solar radiation केटलू आपड़े receive करिये छे तो तेने केवा मावे छे extraterrestrial radiation हवे में त्रो the value of solar constant is given by world radiation center is 1367 watt per meter square एडले के 1367 watt per meter square जे छे त्या solar radiation नी value छे अन्ने त्या कोणे आपड़े ली छे world radiation center है हवे में त्रो आपड़े extraterrestrial radiation जो calculate करो वोई तो तेने एक IMP formula पना या दरसावे लू छे तो त्या तम्हें तम्हें कई ली ते calculate कर सो Ion एडले के extraterrestrial radiation नी जे intensity है थो तो energy is equal to solar constant isc into bracket 1 plus 0.0033 cos लेके तम्हारे cosine ले उपर से कोन हूं तो के 360 into n divided by 365 अहिया 365 जे छे ते year ना day दरसावे छे अवे अहिया n is equal to days of year counted from January 1st हवे में त्रो आहिया तम्हारे n January 1st ने reference मा लेने calculate करवानु रहे से अन्हे तेनी value जे छे ते तम्हारे अहिया put up करवानी रहे से त्यार बार आपने जे ओल्रे लेक्चर मा डिसकेसन करवानु छे तो मीत्रो आजना वीडियो लेक्चर मा आपने घणबदा statistical data analysis जो या solar radiation ने लगता solar energy ने लगता तिमा पन Indian energy सिनारियो कही रीते solar मा अटे छे ते पन यहां जोयो हवे मित्रो जे आपने next वीडियो लेक्चर मा मड़ी सु त्यारे आपने radiation measure करवा माटे ना केटलाक instruments वी से डिसकसन करवाना छिए तो मित्रो आवा केटलाक वधार इंटरस्टिंग वीडियो जो हुआ अमाटे तमाहे अमारी YouTube चैनल ने हजी सुधी सब्सक्राइब न करी होई तो जरूर सी सब्सक्राइब करो तेनी बाजियो मा आपे नोटिफिकेशन बेल पर पन क्लिक करो तेना द्वारा अमारा वीडि मा जना भी सको चो तेंक यू था एंक यू वरी मच पर वासिंग वीडियो